तो जैसे ही गाड़ी आपकी 45 डिग्री से प्लस एंगल लेती है तो यह लाइट जो है वो अपने आप on हो जाती है और अगर आप आगे करना चाहते हैं या इसको हाइट यहां से आप देना चाहते हैं सिस्टम इसमें लगा हुआ है वह आपको बोल के बताएगा कि आपका यह वाला डूर ओपन है यहां पर क्रूज कंट्रॉल का ओप्शन दिया हुआ इसको मैं प्रेस करके एक्टिवेट करके बता लेता हूं वह बॉक्स है यह यहां से आप एसी का फ्लो ऑन ओफ कर सकते हैं इ W10 यह मॉडल है टॉप मॉडल यह मैनुवल ट्रांसमिशन में टॉप मॉडल आता है तो आज हम जानेंगे चलके इसके टॉप फीचर और इसका मैं पूरा वाकरांड इंटीर एक्स्टीर की डिटेल आपको शेयर करने वाला हूं सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आप मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वेला इकन को प्रेस जूर करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और इसके साथ मैस का टेस्ट भी हम आज करने वाले हैं सो इस वीडियो में आप बने रहिए सो चलिए वीडियो शुरू करें इसका फ्रंट जैसा कि आपको पता है कि चीता इंस्पायर इसका फ्रंट ग्रिल है उसके बाद प्रोजेक्टर हेडलेंब का सेट अप आपको इसमें मिलेगा और 17 इंचेस के इसमें अलवाय भील आप यहां भी देख सकते हैं और आपको जो है वो आटोमेटिक रेन सेंसर जो है वो वाइपर मिलेंगे उसके बाद दो हैंडल कुछ इस तरीके के है और रिकでした जो है वो दोनों साइड ही आपको डैवर साइड और को ड्राइबर साइड दोनों साईड ही आपको रिक क्वेएस सेंसर जो है आपको मिलेंगे और नीचे एक्जास्ट है वो डबल रखा गया है और डबल वो जो है वो दोनों ही जो है एक्टिवेटर है एक और काफी अच्छा फीचर है जब आप कहीं टर्न पे गाड़ी को टर्न करते हैं यहां ही लेरिया में अगर आप ड्राइब कर रहे हो तो स्पेस यह बलाइंड बनता है उसको यह खंटम कर देती है तो आपकी जो जरनी जो को सेफ बना देती है और आपको सेफ कर देती है यह आप अधिये देख सकते हैं यह वाली से जो 45 डिगरी से प्लस अगर आपकी घ्रन लेती है तो अटोमेटिकली यह टन टन पे आन हो हैं अपने boot space को increase करने के लिए और 60-40 ratio में भी आप जो हैं center वाली seats को भी fold कर सकते हैं और पीछे आपको 12 बोल्ट का socket मिल जाता है जिससे आप अपने phone को charging पे लगा सकते हैं और यहाँ पे fuel lid opener के लिए यहाँ पे option दिया हुआ है इसकी exterior की detail और अब चलते हैं गाड़ी के अंदर सबसे पहले की मैं आपको बता दो तो की कुछ इस तरीके की दिखती है यहाँ पे lock unlock और यह boot को open करने का भी आपको की से ही option मिल जाता है की को hold करके press hold करके आप boot को open कर सकते हैं तो चलिए गाड़ी के अंदर एंटर कर सकते हैं उसके बाद door पैनल बॉटल होल्डर विंडोस कंट्रॉल सबसे पहले हम बात करेंगे seat comfort की seat को यहां से electrically आप adjust कर सकते हो यहां से आप देख सकते हैं आगे के और फोल्ड हो रही है बैक के और और अगर seat को अगर आप आगे करना चाहते हैं पीछे करना चाहते हैं या इसको हाइट यहां से आप देना चाहते हैं तो electrically आप इसको adjust कर सकते हो अगर आप इसको एक बार प्रेस करेंगे तो आपके जो instrument की lighting है वो सारी on हो जाएंगी यहां पर आप देख सकते हैं इन्फोटेन्मेंट सिस्टम में पावर आ चुकी है और instrument cluster भी on हो चुका है और इसको start करने के लिए आपको क्या करना होगा clutch को जो है वो प्रेस करके फिर इसको push बटन को आप push करेंगे तो यह गारी start हो जाएगी उसके लाब डैश वोड की quality काफी अच्छी है और यहां पर भी कुछ सामान प्लेस करने के लिए आपको यहां पर space मिल जाता है ग्लोब बॉक्स की बात करें तो इसमें dual ग्लोब बॉक्स दिया हुआ है एक ऐसे पर के और खुलता है और यहां पर नीचे इस तरीके से खुलता है और नीचे वाला ग्लोब बॉक्स जो है उसमें आपको light का option भी मिलेगा उसके बाद चलते हैं सेंटर कंसोल की ओर तो यहां पर देख सकते हैं आपको automatic fully automatic climate control आपको इसमें मिलेगा उसके यहां पर आप देख सकते हैं start stop का option दिया हुआ है इसका use यही होता है कि by chance आप कहीं traffic signal पर रुके हैं और काफी लंबे समय के लिए यह आपको रुकना पड़ रहा है तो आप इसको activate कर देंगे जैसे आप इसको activate करेंगे और clutch को press करेंगे तो गाड़ी आपकी जो है वो signal पर बंद हो जाएगी और उसके बाद जब आपको चलना होगा signal green होने के बाद तो जैसे ही आप clutch को press करेंगे तो गाड़ी दोवारा automatically start हो जाएगी जो की आपकी drivability और comfort को और comfortable बना देता है और उसके साथ साथ गाड़ी की जो है वो fuel efficiency और mileage भी आपको बढ़के मिलेगी जैसे की मैंने बताया six speed manual transmission है उसके बाद हम आ जाएंगे पीछे cup holder और यहां पर armrest की अगर हम बात करें तो काफी चौड़ा armrest दिया हुआ है और इसके अंदर जो है वो इसके अंदर यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर air cooled जो है वो बॉक्स है यहां से आप AC का flow on off कर सकते हैं इस तरीके से अगर आपको लगता है कि कुछ cool drinks है यहां कुछ AC item है जो कि गरमियों में आपको chill रखनी है तो आप यहां पर उसको store कर सकते हैं सेंटर में IRWM आप देख सकते हैं और उसके साथ ही आपको goggles के लिए holder है यहां पर आप अपने goggles को रख सकते हैं उसके साथ dual LED light का option है और उसके बाद बात करते हैं sunroof की जो की काफी बड़ा regular sunroof है blindfold अगर आप चाहते हैं कि air अंदर ना आए बट बाहर की रोशन ही आपको चाहिए तो आप blindfold को पीछे कर सकते हैं तो इस button को अगर आप एक बार ऐसे प्रेस करेंगे तो यह पूरा पीछे की और open हो जाएगा sunroof basically एक glass होता है जो कि आपके roof में molded होता है बहुत अच्छे तरीके से और कभी आपको लगता है कि हवा में निकल के कुछ इस तरीके से fun किया जाए तो वो भी आप कर सकते हैं विद्दा safety measures infotainment system की अगर बात करें तो इसमें हमें seven inches का touch panel मिल जाता है और सब तरह की connectivity phones के साथ app के through भी आपको available हो जाती है speakers जो है वो चारो windows में install किये हुए है navigation का option और app भी इसमें install है android और apple auto carplay का दोनों का ही support आपको इसमें मिलेगा केविन के विर में बात करना हूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं windows control यहां पर AC vent दिये हुए हैं यह दोनों side ही आपको मिलेंगे रूप में back cabin में भी आपको light option मिलेगा साथ में यह दो lights का option भी यहां पर दिया हुआ है तो अभी मैं back cabin में आ चुका हूँ और यहां से आप देख सकते हैं thigh support काफी अच्छा है head room भी काफी अच्छा आपको यहां पर मिलेगा और back cabin में भी आपको यहां पर flow को control करने के लिए option मिल जाता है यहां पर दक्त ली हुए हैं दोनों side ही आपको दक्त मिलेंगे मैं आपको बता दूँ कि यह जो है fuel lid opener के लिए यहां पर electrically controlled switch लगा हुआ है इसको प्रेस करके आप लिड को open कर सकते हैं और इसके इलाबा कोई material यहां की चड़ यहां पानी तो नहीं पड़ा सो आपको काफी guide करता है अच्छे से steering features के हम बात करें तो tiltable और telescopic दोनों ही option इस model में हमें मिलते हैं तो इस तरीके से हम telescopic और tiltable अपनी पॉस्चर के हिसाब से गाड़ी को अपनी convenient के हिसाब से गाड़ी के steering को जो है वो adjust कर सकते हैं इसके इलावा safety का इसमें एक और कमाल का feature है जब भी आप safety belt नहीं पहनते हो या फिर आपका कोई door open रह जाता है तो इसका जो एक voice assist control system इसमें लगा हुआ है वो आपको बोल के बताएगा कि आपका ये वाला door open या फिर आपने seat belt नहीं पहन ली for example मैं आपको करके दिखाता हूँ मैं अभी इसकी हलका सा कोई एक door खोल के गाड़ी को drive करता हूँ तो आप देखोगे आप observe करोगे कि ये बोल के बताएगा कि आपका कौन सा door जो है वो open है so चलिए start करते हैं so हमने left side का door अभी खुला छोड़ दिया है तो देखते हैं कि क्या message आता है तो जैसे हमने गाड़ी तो कोई एक door जो है वो open है तो इस तरीके से ये बताएगा बोल के बताएगा अजिए आपको जैसे हमने door बंद किया तो इसने next अपना step जो है वो process किया और बताया कि आपकी अब seatbelt नहीं लगी है तो seatbelt के लिए इसने बोलना start कर दिया कि आप seatbelt पहनो so same इससी परकार से ये अगर हमारी handbrake भी थोड़ी सी engage रह जाती है तो उसके लिए भी आपको ये voice control command में आपको ये assist करके बताएगा मतलब आप कह सकते हैं कि एक तरह से इसमें एक voice assistant आपको लगा हुआ है जो आपकी ये छोटी छोटी चीजे हैं और छोटी के साथ ये बहुत important चीजे हैं जिनको ये आपको बता देगा तो बैक कैमरे का option भी आपको मिलता है और काफी visibility अच्छी clarity के साथ जो है graphics भी काफी अच्छे हैं काफी अच्छे से आपकी गाड़ी को और आपको guide करेगा जब भी आप गाड़ी को back लेते हैं अब हम हाईवे बे चल रहे हैं और स्पीड भी हमने 60 प्लस ही रखा हुआ है 60-80 के बीच में ही चलेंगे क्यूंकि रोड में जो ट्रैफिक है वो काफी सारा रहता है यहां पे और इसके साथ ही मैं आपको इसका जो से इक special feature है यहां पे cruise control का option दिया हुआ इसको मैं press करके activate करके बता देता हूं तो इसको प्रेक्टिकली जो एक्टिबेट करने का तरीका यही है कि एक particular control को activate कर सकते हैं और अगर हम highway पे कहीं long drive के लिए जा रहे हैं तो आप comfort drive के साथ अपनी fuel economy को जो है वो increase भी कर सकते हैं तो इसको activate करने का तरीका यही है कि आपकी जो minimum speed होनी चाहिए वो 80 के पास 80 के around होनी चाहिए 6 gear होनी चाहिए हो सकता है आप 5th में भी इसको activate कर पाएं बट जब आप highway पे चल रहे हो तो obviously आपको 6 gear डालना चाहिए ताकि आपकी गाड़ी जो है वो एक अच्छी fuel economy आपको निकाल के दे इसको deactivate करने के लिए आप किसी भी lever को clutch को या accelerator को brake को किसी को भी अगर प्रेस करते हो तो यह deactivate हो जाता है और again इसको आप यहां से set button प्रेस करके जो है वो activate कर सकते हो तो यही था cruise control को activation करने का process आपको set button जो है वो 2 seconds के लिए press and hold करके रखना होता है इसको properly activate करने के लिए और जैसे ही यह activate होगा आपका जो instrument cluster है उसमें एक आपको green color का indication भी दिखाई देगा और इस गाड़ी की खास बात यह है कि इसकी जो MID multi information display है वो आपको infotainment system में जैसा कि आपको मैंने यहां पे दिखाया वो सारी information आप यहां से readout कर सकते हो सो चली अभी इसकी drivability की बात कर लेते हैं तो गाड़ी की seat में बैठ कर आपको feel होगा कि मैं किसी एक बहुत ही safe गाड़ी में बैठा हुआ हूँ क्योंकि इस गाड़ी में जो safety है वो बहुत prime रखी गई है इसमें six airbags option आपको मिलेगा यह W10 model है जो अभी मैं drive कर रहा हूँ सो इसमें total 6 airbag जो कि इस गाड़ी को काफी safe बना देते हैं और उसके इलाबा अगर आपकी height 5, 10 और इससे plus है तो आपको गाड़ी की visibility भी काफी अच्छी रहेगी काफी बड़ी wind shield है इसमें और गाड़ी का bonnet भी आपको दिखेगा और इससे कम अगर आप height की हो तो इसमें आपको जो है electrical adjustable seat दी हुई है जिसको आप अपनी जो sitting posture है उसको आप सेट कर सकते हो और engine specification की अगर मैं बात करूं तो इसमें 22cc का engine लगा हुआ है और six speed manual transmission है ये और drivability जैसा कि जितना मैं इस गाड़ी को चला पाया हूँ या समझ पाया हूँ आपको simple सा उधारन दूंगा क कि like a swift or desire गाड़ी अगर आप 3rd gear में 20 और 20 30 की speed में भी चल रहे हो तो आपको engine की जो clocking आवाज होती है वो नहीं आएगी इतनी बड़ी गाड़ी होने के बाप जूद भी आप बिल्कुल आराम से इसको drive कर सकते हो low rpm पर low speed पर driveability में मैं एक और चीज एड़ करना चाहूंगा कि जो मैंने personally observe की है कि मुझे डॉट था इसको चलाने से पहले कि इसका body roll काफी होगा तो जैसा कि मैंने इसके बारे में समझा है कि इसका जो monocoque design body structure है वो काफी low profile रखके बनाया गया है कि मतलब जो इसका floor होता है उसको काफ body roll जो है गाड़ी का वो खतम हो जाता है तो body roll जो है वो मुझे नहीं महसूस हुआ काफी अच्छा मतलब आपको लगता नहीं कि आप इतनी बड़ी गाड़ी चला रहे हो आप easily drive करोगे और drive का जो experience है वो काफी light रहेगा clutch accelerator brakes और handle का response काफी अच्छा है light handle जो है इसमें काफ भी आपको bulky feel करवाती है body roll भी कहीं ना कहीं आपको जो है वो uncomfortable गाड़ी तरीके से चल रही है उसका थोड़ा सा आपको feeling देती है मगर इसमें वह चीज बिल्कुल भी मैंने observe नहीं की जो की एक बहुत अच्छी बात है कि मैं अभी हम आगे चलके इसका fuel जो economic test average test वो करेंगे तो सबसे पहले मैं इसके जो मीटर जैन को reset कर देता हूं तो यहाँ आप देख सकते हैं total जो kilometers अभी तक गाड़ी ने done कर दी है वो 2781 है और यहां से हम कि इसको यहां से अभी आप देख सकते हैं कि average mileage about 17 point something की आ रही है तो इसको हम reset कर लेते हैं तो इसको अभी हम चलाएंगे 20-50 km और उसके बाद फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या average निकल क्या आती आज का हमारा जो trip है वो complete हो चुका है और आते आते हमें अधेरा हो चुका है तो जैसा कि आपको मैंने बताया था कि हमने जो अपना trip start किया था वो 20-70, 7-80, 1 km से start किया था और अभी आप मीट्र की reading जैसी की देख पा रहे हैं 20-80-50 से अगर मैं वो reading less कर देता हूं तो इसकी mileage जो है किलोमेटर जो है वो 74 के around आ रहे हैं तो यहां पर चलके अगर हम देखें तो यहां पर 16.4 का किलोमेटर पर लीटर का average यहां पर शो कर रही है बट इसमें एक बात मैं यहां पर mention करना चाहूंगा कि इसमें हमने लगभग 20 किलोमेटर जो है वो traffic condition में गाड़ी चलाई है और around 7 to 8 किलोमेटर जो है वो bumper to bumper traffic में चलाई है तो अगर total चीजों को consider किया जाए तो अगर highway पे mileage मैं इसकी बताऊ तो 18 के around mileage highway पे यह अराम से दे सकती है by using cruise control mode और अगर आप softer side में गाड़ी को run करते हैं 1200-1500 rpm पर गाड़ी को चलाते हैं तो अराम से 18 की mileage आपको देगी और city condition म 13 to 15 के बीच इसका mileage रहेगा अगर आपका driving style aggressive नहीं है तो जो कि इसके लिए बहुत अच्छी बात है इतना काफी ज्यादा बेट होने के बापजूद इतना बड़ा engine होने के बापजूद जो इसकी mileage है वो काफी अच्छी है इने का मतलब अगर हम किसी चोटी hatchback petrol variant गाड़ी की बात करें तो उसके आसपास की इसकी economic जो है वो निकल के आ जाएगी तो यही था आज का वीडियो hope आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो like share subscribe करना channel को ना भूले thank you guys thanks for watching this video